अचुछा हैं वी यो चुछा, पिनल संदिल को पता दिए ल Physics के लिए जुषा व了 कुर्चोति, क्यों बंता है, वेला सब्कुछें गुल्ला होता है ले क्या है खहती हैं अिर भुत, वेमारे कहले बच्चो Usorn क बंता हूं और यह मेखास के रहूँ कि यह टेडी जुला है तो चलिए friends, start करते हैं आज का यह वीडियो और अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करें और कुछ सजेशन हो तो प्लीज कमेंट करते हैं और आप मुझे इस्टाग्राम, फेस्बूप, वाटसब पर भी पॉलर कर सकते हैं वाटसब का नंबर अबोर्ट सिक्षन में दिया गया है तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं तो चलिए फ्रेंट स्टाट करते हैं आज का यह वीडियो तो फ्रेंट्स माइक्रेम टेडी जूला बनाने के लिए हमें चाहिए दो कलर के माइक्रेम मैंने यहाँ पर लेमन कलर लिया है और ब्लू कलर लिया है यहाँ पर मैंने यह कॉम्बिनेशन किया है और हमें चाहिए कुछ bells यह medium size bells से white color में transparent लिए है मेने और कुछ इस तरह के bits यह भी मेने white color में ही लिए है और तेड़ इंच की ring एक चाहिए और दो मेने हाँ पे wood stick लिए है और 10 इंच की stick है यह इस तरह के हमें दो stick चाहिए और as usual हमेशा की तरह lighter और scissor तो चलिए friends start करते आज का यह video तो देखे friends यहाँ पे मैंने सबसे पहले एक stick लिए है 18 इंच की stick है और यहाँ पे सबसे पहले हम lemon color के दो cord डालेंगे यह जो हमारे cord है वो 2 meter के है इसके बाद हम blue color के cord डालेंगे और यह जो blue color के cord है वो मैंने 3,5-3 meter के लिया है और यह यहाँ पे हम चाल डालेंगे याद रखे लेमन color जो है वो मैंने 2 meter लिया है और blue color जो है वो मैंने 3,5-3 meter लिया है अब चाल blue color के cord डालने के बाद हम फिर से यहाँ पे lemon color के दो cord डालेंगे फिर से चार blue color के डालेंगे इसी तरह से हमें इस pipe में सारे cord को लगाना है तो देखे friends इस तरह से मैंने इसमें सारे cord डाल दिये है और जो lemon color के cord हमने यूज किये वो हमें हमें total 16 लगे है तो यह पूरे cord हमें total 26 लगे है और lemon color के हमें 2 meter के लगे है Blue color के हमें 3.5 meter के लगे है अब जो है हम यहाँ से knot लगाना स्टार्ट करेंगे यहाँ से हमें square knot लगाना है तो दिखिये, सारे हमने इसी तरह से नॉट लगा लिए है, अब जो ये दो ब्लू कलर के नॉट है, इनके बीच में हमें और एक स्क्वेर नॉट लगाना है सिफ ब्लू कलर के मिडल में ही हमें स्क्वेर नॉट लगाना है अब देखों जहां पर हमें दो ब्लु के बीच में नॉट लगा है, उसके बगल में जो लेमन कलर का कॉड है इन में से हम दो कॉड यहां पे ले लेंगे और यहां पे जो लेमन कलर का नौट है इन में से भी हम सिफ दो ले लेंगे और यहां पे हमें पाइपिंग करनी है तो जो ब्लू कलर है उसे हम डिवाइड करेंगे दो पोशन में और ब्लू कॉर्ड को लेके यहाँ पर पाइपिंग स्टार्ट कर देंगे सेंप्रोसर सेकेंड कॉर्ड लेंगे जैसे कि हमने यहाँ पर दो बार पाइपिंग की है ठीक उसी तरह से दूसरे साइड से भी हमें दो बार पाइपिंग करनी है अब देखिए यहाँ जो मीडल में कॉड आते हैं लेमन कलर के उनको लेके हम यहाँ पर एक सिंपल स्कुरे नॉट लगा देंगे तो यह कुछ इस तरह का डिजाइन बनेगा कि किसी तरह से हमें यह सारे बना लेने हैं तो देखिए इस तरह से हमने डिजाइन कम प्लीट की है इस तरह से यहाँ पर चार ब्लॉक बनते हैं अब जो नीचे हैं नीचे भी हम तो यहीं तरह से डिजाइन बनाने तो सबसे आखिर में यहाँ पे देखें चार कॉड है ब्लू कलर के तो मैंने उनको लिया है इसके बीच में सारे कॉड डाल देंगी इस तरह के भीट से और यहाँ पे देखें यह जो मिडल वाले चार कॉड है इनको लेंगे इनके बीच में बीट्स डालेंगे इस तरह से और कॉड लेके यहाँ पे पाइपिंग स्टार्ट करेंगे मैं यहाँ पाइपिंग करने हैं तो उसके लिए लेमन ग्रीन कलर का एक पहला कॉड लिया है और इसके उपर हम पाइपिंग करेंगे फिर से हाँ से दूसरा कॉड लेंगे और इसके उपर और एक बार पाइटिंग करेंगे तो कुछ इस तरह से ब्लॉक बन जाता है और इस बीच में जो कॉड आते इनको फिर से लेके हमें आप एक स्कुएर नोट लगा नहीं और यह चो साइड में है यहाँ पर आधा डिजाइन बनाया है तो इसे भी हम यहाँ से पाइपिंग आधी ही करेंगे इट मेंस यह जो दो कॉड है इनको लेके हमें इस तरह से पाइपिंग करनी है अब देखिए यहाँ पर यह जो आधी डिजाइन बन गई है उसके पाद हम यहाँ पर एक स्कुएर नोट लगाएंगे आप चाहे तो यह जो दो कॉड है साइड वाले इनको आप यहाँ पर कट करके पीछे की तरफ स्टिक भी कर सकते हैं या फिर इस तरह से यहाँ पर डिजाइन भी बना सकते हैं और मेनी यहाँ पर ट्रांस्परेंट वीट्स यूज किये आप चाहे तो और भी कलर यहाँ यूज कर सकते हैं फिर से मिडल से कॉड लेंगे और इसमें वीट्स डालते हुए ठीक इसी तरह से जैसे कि मैंने आपको भी दिखाया इसी तरह से हमें फिर से यह ब्लॉक बनाने हैं सारे देखें यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर इंडिंग बताई है उसी तरह से यहाँ पर भी इंडिंग करनी है हाफ डिजैंग बनाके नॉट लगाना है बाइब लगाना है अगर आपको इसमें बड़ा बनाना हो तो आप इस स्टीक का साइज भी बढ़ा कर सकती है और ये जो design है इसे भी ज़ादा बना सकते टेडी के height के नुसा अब ये जो में नीचे की design बना रही हूँ ये टेडी का sitting position होगा तो मैंने कुछ इस तरह के यहाँ पे design की है तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से इस design को बनाना है तो देखिए हमारे पास ब्ल्यू कलर के आठ कॉर्ड है तो चार यहाँ पे और चार यहाँ पे है तो हम इसे अपोजिट डिरेक्शन में इस तरह से लेंगे और यहाँ पे पाइपिंग करतेंगे और यहाँ पाइपिंग करिंगे अब यह जो नीचे से हमने कॉर्ड ली है इन चार कॉर्ड को मिलाके यहाँ पे फिर से पाइपिंग करेंगे तो देखिए कुछ इस तरह की डिजाइन बनती है यहाँ पे अब यह जो लेमन कलर के हाँ पे चार कॉर्ड आते इसे लेके हम यहाँ पे सिंपल नॉट लगा देंगे तो इसी तरह से हमें यह ब्लोग बनाने है तो देखिए फ्रेंड जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे एक ब्लोग दिखाया था उसी तरह से मैंने यह डिजाइन छे बार इस डिजाइन को बनाया है आप अपने टेडी के साइज के नुसार यह शीट आप बना सकते हैं पूरी मैंने यह साथ बार रिपीट किया यह डिजाइन हो रही है छे बार अब जो हे नीचे यह जो ट्रैंगल यहाँ पर गाब दिख रहा है वहाँ पर हम नॉट लगा लेंगे मीडल वाले कॉड साइड में सेम दूसरे साइड में भी आइसे हमें एक ट्रैंगल में तीन तीन नॉट लगाने हैं इसे नॉट लगाने से यह पूरा एक लाइन में सब डिजाइन आज जाता है इसके बाद हमें स्टिक लगाने है तो इसी तरह से सारे यहाँ पर हम नॉट लगा लेंगे तो देखिए यह नॉट लगा के हमने कम्प्लीट किया है एक लाइन में सारी डिजाइन आ गई है अब इसके बाद हम फिर से एक दस इंच की स्टिक यहाँ पर यूज करेंगे जो हमारा डिजाइन है उसके ऊपर हम इस तरह से रखेंगे और एक एक कॉड को लेके इसके सिंगल एक ही तैम हमें डालना है पॉड को चार-चार कॉड डालने के बाद हम यहाँ पर नॉट लगाएंगे ताकि जो हमने कॉड डाले है वो इधर उधर ना हो होज मैंच मैं बिम्स . हुड हुआ हुआ है ओगी हुआ हिएग को झालियो और करी हो ुष यहुआने विर से जो हुआ हुआ है तो हमें इसी तर से एक एक कॉड को इसके ऊपर डालते हुए और चार कॉड होने के बाद हमें नीचे एक नॉट लगाना है या हमें इसे कोड और लगाने है तो देखिए यह हमें le Deaак चाल लगाना है तो स्टिक के बाद केेश्म लगा लिए और नीचे हमें एक एक लाइन नॉट लगाे थे अब जो है दो नौट के बीच में हमें और एक नौट लगाने है सिर्ट ब्ल्यू कॉड जो है वहाँ पे हमें दो नौट के बीच में एक नौट लगाने है अब इसके बाद लिमन कलर के कॉड लेकि इसके उपर हम पाइपिंग करेंगे जो बीच में लेमन कलर के कॉड आ जाते हैं इनको लेकि आप पे एक स्क्वेर नौट लगाएंगे तो इसी तरह से ये डिजाइन हमें अब पूरी लाइन बनानी है तो देखें इस तरह से ये उपर की जो आदी डिजाइन है वो हमने बना ली है अब जो ये ट्राइंगल बनता है इसके बीच में हम फिर से बिट्स डालेंगे जिससे कि हमने यहाँ पे डाले है अब जो ही फिर से आज से हम डिजाइन बनाएंगे अब फिर से यहाँ से पाइपिंग करेंगे जैसे कि मैंने उपर बनाई है उसी तरह से हमें यह डिजाइन बनानी है अब जो ही साइड वली डिजाइन है इसी भी हमें इसी तरह से बनाना है लेकिन हाफ में बनाना है तो इसी तरह से यह डिजाइन हमें कम्प्लीट करनी है तो देखे फ्रेंट्स मैंने जैसे कि उपर आपको बताया था उसी तरह से मैंने यहाँ पर बिट्स लगाए है और मैंने आपे पहले पाच बिट्स लगा है फिर चार फिर तीन अभी में दो लगा रही हूँ और उसके बाद एक बिट्स लगाके यह डिजाइन कम्प्लीट करूंगी तो कुछ यह इस तरह से ट्रैंगल बन जाएगा तो इस तरह से यह हमारे डिजाइन बनके तयार है अब जो है एक्स्ट्रा बचे हुए कौड हमें कट करने है इसके लिए मैं पहले सेंटर से स्टार्ट करूंगी आपको जितना मतलब चाहिए उतना हाइट आप इसकी रख सकते है मैंने यहाँ पे दो अड़ा इंच तक इस अब चुहे इसे थोड़ा थोड़ा कम लिखके दो दो कोड हम कट कर देंगे इसे हम जला कर पीछे के साइड में स्टिक कर देंगे तो इसी तरह से हमें सारे बेल लगा लेने है तो जूरे को हैं करने के लिए मैंने कुछ इस तरह के स्टिक्स बनाये है तो आईए मैं आपको बता तियू कि इसे किस तरह से बनाना है यह जो मीडल वले दो है वह हम नीची के स्टिक में लगाएंगे तो इसे मैंने बड़ा बनाया है इसे मैंने 44-4 प्रूमी जाल लिए है। लेमन-कलर प्रूमी जो दो 2-2 मीम्र के कौद दली है लेमन-कलर प्रूमी मिटर प्रूमी जाल है। अब हम यहां से सिंपल नौट स्टाट करेंगे। तो सबसे पहले लेमन कलर का जो कॉड है इसे हम इस तरह से अंदर ले लेंगे और ब्लू कलर के जो कॉड है इन दोनों को हम इस तरह से बाहर निकालेंगे और फिर यहापे स्क्वेर नॉट लगाएंगे स्क्वेर नॉट लगाते हुए यहाप पर हम कॉलम बनाएंगे यह जो हम नॉट लगाते हैं इसे हमें दस बार लगाना है और यहापे जो मैंने रिंग यूज की है जैसे कि मैंने अपको स्टार्टिंग में बताया था यह रिंग हमारी देड इंच की है तो यहापे मैंने दस बार नॉट लगा के कॉलम बनाया है अब जो यह मीडल वाले कॉड है तो इनमें हमें बीट्स डालने हैं तो मैं यहाप पर वाइट के लेके बीट्स यूज करूंगी दो जो मीडल वाले मैंने स्ट्रिप्स बनाये है उसमें मैंने चार चार डाले है और यह जो साइड वाले है इसमें मैं दो दो डाल रही हूँ अब फिट से हम यहाप पर कॉड को चेंज कर लेंगे उसे पहले हम यहाप एक सिंपल नॉट लगा देंगे एक की बार इस तरह से ताकि यह जो बीट्स से अच्छे से होल्ड हो जाए अब जो यह ब्लू कलर के कॉड़े इसे हम इस तरह से अंदर ले लेंगे और लेमन कलर के जो कॉड़े इनको हम बाहर निकालेंगे और यहाँ से हम स्पाइरल नॉट स्टार्ट करेंगे हमें एक के साइड से नॉट लगान है इसे स्पाइरल नॉट कहते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो का तो देके यहां पर नट लगाया है tahun अब यहां پर हम फिर्फ해 लेमन ख़्रे कोड को इस तरह से अंदर डाल देंगे व्छ कब्सक्रायर के कड को बाहर निकाल के एक नॉटी हां पर लगा देंगे कर देमन लेमन कलर के कोड़ दो बीट्स यहां पर यूज करेंगे और फिर से यहां से स्क्वेर नॉट स्टार्ट करेंगे जैसे कि हमने उपर लगाया था उसी तरह से स्क्वेर नॉट दस बार यहां पर लगाएंगे तो यहां नीचे की तरब जो स्टीक है इसमें हमने लगाया है इस तरह से यहां पर यहां पर यह किस तरह से लगाते है वह मैं बताते आपको और यह जो हमारे पास साइड वाले जो बच्चे है तो इसे हम उपर लगाएंगे यहां तरहाएंगे यहां पर नॉट लगा देंगे यहां पर नॉट लगाया है उसी तरह से दूसरे साइड से भी हम लगा लेंगे हैं कि हम पर प्लिघति अलेकर आठीछ हίν अब जो यह लगा है इसे हम रैप लेंगे हैं इंसी तरह से जोइन कर लिए अर अब यहां थोड़ा सा ज लाकर पीछी की दरफ यहां पर श्लिख कर देंगे और फिर यहां से इसे राप करना स्टार्ट कर देंगे इसे कट कर देंगे और यहां पर स्टिक कर देंगे और यह जो हमने कॉलर में आपे जो आइन किये थे और इसे दो दो इंच पर हमने कट किया था वहां पर हम बैल लगा देंगे तो मैंने आपे एक बिट्स लिया हैं बेल डालके यहां पर स्टिक कर देंगे जहाँ जहाँ हमने कॉलम अटेज किया हैं वहाँ पर इसी तरह से बीट्स डालके बेल लगा लेंगे बीट्स कर देंगे बीट्स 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 उन्य गभान कर खो कर खो कर गभान मैं ते रापन टो सरय मैं झाल झाल